हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक बहुत बड़ी अपडेट आप सभी के लिए आ रही है कि दिल्ली में दस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे शिक्षकों की भर्ती होगी। दोस्तों, ये जो न्यूज़ है हिंदुस्तान पेपर दिल्ली संस्करण और 23 मार्च 2019 का पेपर आप दोस्तों देख सकते हैं। तो दोस्तों, आपको बता दें कि दिल्ली सरकार के स्कूलों के लिए जल्द ही दस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे नियमित शिक्षकों की भर्ती शुरू होगी। सरकार ने इसके लिए दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड को आग्रह भेजा है। इसका खुलासा सरकार की ओर से हाईकोर्ट में दाखिल हलफनामे में किया गया है। भर्ती सरकारी और नगर निगमों के स्कूलों के लिए चल रही पंद्रह हजार शिक्षकों की नियुक्ति से अलग है। जस्टिस विनोद गोयल के समक्ष सरकार की ओर से शिक्षा निर्देशक विनय भूषण ने हलफनामा दाखिल किया। उन्होंने बताया कि दस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे नियमित शिक्षकों की भर्ती की मंजूरी दे दी गई है। शिक्षा निर्देशक ने एनजीओ सोशल ज्यूरिस्टिक्स की अवमानना याचिका के जवाब में यह हलफनामा दाखिल किया गया है। संगठन की ओर से अधिवक्ता अशोक अग्रवाल ने बताया कि अदालत से डीएसएसबी को एक सप्ताह में विज्ञापन जारी करने का आदेश देने की अपील करेंगे। तो दोस्तों, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं कि दिल्ली सरकार में खाली पदों को भरने के लिए आग्रह पत्र भेजा है। वहीं पे ये पंद्रह हजार शिक्षकों की जो नियुक्ति हो रही है, उसके अलावा दस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे नियमित शिक्षकों की भर्ती कराई जाएगी, जो डीएसएसबी के तहत आयोजित कराई जाएगी। तो दोस्तों, इसके लिए बहुत जल्द ही विज्ञापन जो है जारी कर दी जाएगी। आप सभी के लिए जो भी इस शिक्षक बनना चाहते हैं, फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं, आप सभी फॉर्म जो है फिलअप कर सकते हैं। दोस्तों, एक बहुत बड़ी अपडेट आप सभी के लिए आ रही है। साथ में दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए और अपने दोस्तों में इसे शेयर कर दीजिए ताकि पूरी अपडेट उन्हें भी मिल सके। तो पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।